नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आज के इस वीडियो में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं हार्ले 440X के बारे में। वर्ल्ड वाइड हार्ले की तरफ से आने वाली पहली single cylinder bike and Hero के द्वारा बनाई हुई पहली 440 सीसी बाइक। यस, हीरो ने हार्ले के साथ कोलैबोरेशन किया या फिर कह लो हार्ले ने हीरो के साथ कोलैबोरेशन किया। उसके बाद तीन साल के अंदर इस प्रोडक्ट को सोचा, बनाया और लॉन्च कर दिया। This bike is completely made in India and made for India. Hero के पोर्टफोलियो में आती है, हीरो के शोरूम से आपको डिलीवर की जाती है एंड जो सर्विस है ना वो भी हीरो के सर्विस सेंटर पर ही होती है। हार्ले 440X के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे, क्या कुछ features आते हैं, क्या कुछ वेरिएंट्स आते हैं, कैसी क्या pricing रहने वाली है। शुरुआत करना चाहेंगे इसमें आने वाले वेरिएंट्स के साथ, तो यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड तीन वेरिएंट मिल जाते हैं, base variant denim, vivid, then S. अभी जो अपने सामने देख रहे हैं वो एस वेरिएंट रहने वाला है। pricing की बात की जाए तो बीस बीस हज़ार रुपये के अंतर पर रहने वाली है। Base variant two lakh thirty nine thousand five hundred rupees ex showroom होता है। टॉप वेरिएंट जो एस अभी अपने सामने देख रहे हो, इसका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है two lakh seventy nine thousand rupees ex showroom. Two lakh seventy nine thousand rupee ex showroom pay करने के बाद आपको कंपनी क्या कुछ चीज़ें ऑफर करती है, करते हैं उसकी शुरुआत चाबी के साथ। तो ऐसी तो कुछ अपनी की आ जाती है, देख सकते हो, जहाँ पर आपको हार्ले का लोगो देखने को मिल जाता है। बाकी अपनी वेब की रहने वाली है कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब शुरुआत करते हैं फ्रंट से, तो फ्रंट में आपको एक राउंड शेप में हेडलैम्प कंपनी ऑफर कर देती है। अब हेडलैम्प में एक फीचर ये आ जाता है कि यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प कंपनी ऑफर कर रही है, मीन्स अभी उजाला है तो ये नहीं जलेगी, बट जैसे ही आप इसे कवर करेंगे तो यहाँ पर कंपनी ने सेंसर दे रखे हैं, मीन्स अंधेरा होते ही ये जलने लगती है। बट फिर भी एक बार मैं आपको इसका थ्रो दिखा दूँ। सो ये देख सकते हो, इधर अपनी लो बीम हाई बीम आ जाती है। इनका जो थ्रो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल के आता है। सेंटर में आपको देख सकते हो harley davidson की बैजिंग देखने को मिल जाती है। इस बाइक में जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स हैं वो सभी के सभी एलईडी यूज़ किए गए हैं, आप देख सकते हो। अपने एलईडी टर्न सिग्नल इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ कंपनी ने इसमें इनबिल्ट हज़ार्ड ऑफर किया है जो कि कुछ इस तरीके से वर्क करता है। बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में तो बात हो गई, अब बात कर लेते हैं इसमें आने वाले सस्पेंशन के बारे में। तो यहाँ पर हमें यूएसडी फोक्स कंपनी ऑफर कर देती है। स्टेबिलिटी इनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आ जाती है। फ्रंट में अपने को यहाँ पर कंपनी एलॉय व्हील ऑफर कर रही है। बेस वेरिएंट में आपको डेनिंग में स्पोक व्हील का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। 320 mm की यहाँ पर आपको डिस्क फ्रंट में कंपनी ऑफर कर रही है। डुअल चैनल एबीएस है। braking रिलेटेड कोई इशू आएगा नहीं, डिटेल ride रिव्यू कर रखा है, उसे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। फ्रंट में आने वाले टायर की बात करें तो हंड्रेड बाई नाइन्टी सेक्शन रहता है, एटीन इंचेस का एलॉय का साइज़ है और रियर में एक इंच छोटा आता है। बाकी अगर टायर साइज़ की बात करें तो जो पीछे का टायर है ना वो हंड्रेड एंड फोर्टी रहने वाला है, हंड्रेड एंड फोर्टी बाई सेवेंटी। तो कॉर्नर्स पर काफ़ी अच्छी खासी ग्रिप आपको मिल जाएगी। ओवरऑल साइड एक बार इसकी देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लगती है and it actually looks like a Harley. Harley वाला जो फील है ना वो यहाँ पर प्रॉपर कैरी किया गया है। अभी चलते हैं इंजन के ऊपर।
सो, यहाँ पर हमें कंपनी ऑफर करती है 440 सीसी का single cylinder air and oil cooled engine. Oil cooler देख सकते हो वहाँ पर दिया गया है। अगर performance की बात करें तो performance इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आ जाती है। यहाँ पर हमें 27 bhp power and 38 newton metres का टॉर्क कंपनी ऑफर कर देती है। 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आ जाता है। नीचे आपको कुछ प्रोटेक्शन के लिए गार्ड भी कंपनी ऑफर कर देती है। एग्जॉस्ट कुछ इस टाइप से, एग्जॉस्ट नोट इसका मैं आपको आगे सुना दूंगा। पीछे की साइड में यहाँ पर हमें seven step adjustable twin shock absorbers देखने को मिल जाते हैं। एक इधर है, एक उधर भी दिया गया, सेवन स्टेप एडजस्टेबल है। पीछे वाला थोड़ा सा स्टिफर साइड पे है, आगे यूएसडी फोक्स काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टर साइड पर आ जाता है। टैंक के ऊपर आपको harley davidson की यहाँ पर बैजिंग देखने को मिल जाती है। ओवरऑल ग्राफिक्स इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं। सीट के बारे में बात करें तो सीट भी इसकी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाती हैं। पीछे की साइड अपनी यहाँ पर एलईडी में टेल लैंप आ जाती है एंड नीचे अपनी नंबर प्लेट लगने के लिए जगह दी गई है। As a part of accessory ये लगा हुआ है यहाँ पर, इस चीज़ को मैं बता रहा हूँ। बाकी ओवरऑल अगर इधर साइड आ जाते हैं तो इधर साइड से भी बाइक काफ़ी ज़्यादा अच्छी बन के आती है। यहाँ पर अपने को साड़ी गार्ड कंपनी ऑफर कर रही है। चैन अपनी पूरी की पूरी ओपन रहने वाली है। अगर बात करें इसके गियर बॉक्स की तो यहाँ पर हमें सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स कंपनी ऑफर कर देती है। साइड स्टैंड में आपको कट ऑफ सेंसर भी देखने को मिल जाता है, मेन स्टैंड भी यहाँ पर आ जाता है। ऊपर की साइड आ जाएँ तो ऐसा तो कुछ अपना फ्यूल टैंक आ जाता है। साढ़े तेरह लीटर का फ्यूल टैंक रहने वाला है। माइलेज की बात करें तो अराउंड थर्टी के एम पी एल तक का आपको माइलेज ईजिली निकाल के दे देगी। सीट के बारे में मैंने पहले ही आपको बताया है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल ये सीट्स आ जाती हैं और यहाँ पर दो लोग बहुत कंफर्टेबल होकर बैठ जाएंगे। अगर बाइक पे बैठेंगे तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से आने वाली है। अभी बात करते हैं पहले हैंडल के बारे में, फिर चलेंगे मीटर कंसोल की तरफ। हैंडल के बारे में बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ये अच्छा रहने वाला है। सिटिंग पोजीशन अपराइट आती है। कंट्रोल की बात करें तो इधर अपने यहाँ पर पूरे के पूरे अपने डिस्प्ले के कंट्रोल्स आ जाते हैं। ऊपर अपना पास बटन है, टर्न सिग्नल इंडिकेटर के लिए बटन यहाँ पर डेडिकेटेड दिया गया है। ये रहा अपना हॉर्न, एक बार हॉर्न सुन लो, कुछ ऐसा हॉर्न आ जाता है। इधर अपनी engine kill switch and self button दिया गया है। एक बार ना मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुना दूं। Actually it feels like a Harley. So ये एक डेफिनेटली चीज़ बन जाती है। इधर मैंने बता दिया, बाकी इधर अपना एक हैजार्ड बटन आ जाता है। नीचे की साइड अपना एसओएस बटन है। ब्लूटूथ के जरिए आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर क्रैश करते हैं या फिर आप इसे दबाते हैं तो आपके जो नोन वन है कुछ इस टाइप से आता है, तो आपके नोन वन के पास जो है ना वो आपकी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है। बाकी ऐसी कुछ वायर्स आ जाती है। ये रहे अपने सर्कुलर में इसके रियर व्यूइंग मिरर्स। सो अभी ना हम आ जाते हैं मीटर कंसोल के ऊपर। तो यहाँ पर सर्कुलर मीटर कंसोल आता है जो कि हार्ले की लेगेसी को कैरी ऑन कर रहा है। तो यहाँ पर भी हमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशंस मिल जाती हैं। ऊपर अपना टैकोमीटर आ जाता है, स्पीडोमीटर आ गया, टाइम आ गया एंड उसके बाद अपना यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेटर है जो कि आपको ये भी इंडिकेट कर देता है this is time to shift down.
सो, वो एक डेफिनेटली चीज़ बन जाती है। उसके नीचे अपनी यहाँ पर ट्रिप आ जाती है एंड इधर से आप टॉगल करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती हैं। रियल टाइम फ्यूल वगैरह देखने को मिल जाता है, सर्विस ड्यू इंडिकेटर वगैरह भी आपको यहाँ पर कंपनी ऑफर कर रही है। बाकी नेसेसरी वार्निंग लाइट्स इधर आ जाती हैं, इधर अपना हार्ले लिखा हुआ आ जाता है, नीचे फ्यूल गेज इंडिकेटर आ जाता है, यहाँ पर साइड स्टैंड इंडिकेटर है। एक बार इसका एनिमेशन मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सो काफ़ी ज़्यादा प्यारा इसका एनिमेशन आता है। सो ओवरऑल ऐसी ये चीज़ कुछ बन जाती है। अगर हम बात करते हैं फर्दर इसमें और क्या क्या चीज़ें आती हैं, देखो मैं एक चीज़ ये कहना चाहूँगा, इसका मैंने एक डिटेल राइड रिव्यू कर रखा है, उसे जाके देखना। वहाँ पर मैंने बाइक चलने में कैसी है, क्या कुछ चीज़ें हैं, वो सब वहाँ पर मैंने फर्दर डिस्कस की हैं। एट द एंड हम ये बात कर लेते हैं कंपटीशन से बेटर कैसे बन जाती है। कंपटीशन में आने वाली क्लासिक 350 या फिर सी बी 350 से ये काफ़ी सारे मायनों में बेटर बन जाती है। यहाँ पर आपको अच्छी सर्विस देखने को मिल जाती है, यहाँ पर आपको अच्छे लुक्स कंपनी ऑफर कर रही है। उसी के साथ साथ इसकी performance भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आती है उनके कंपैरिजन में। So guys that's all about Harley 440X। आप लोगों का क्या सोचना है हार्ले 440X के बारे में कमेंट करके बता देना। बाइक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। बाइक से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। इंस्टा पर भी मैं वन ऑन वन कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh.